देखे भारत एट नाइन कावेंद चौहान के साथ लोगों के मन में धिर्णा पैदा नहीं करना चाहते हैं कल मेरे साथ इसी मंच पर सादत अली लखनो वाले कैब ड्राइवर आज कल सुर्क्यों में हैं वो मौजूद थे उन्होंने बहुत सी बाते रखी उन्होंके दिल में जो कुछ था उन्होंने सामने रखा और आज मेरे साथ जुड़ रही है सुभाशनी जिनके जरीए हम आपको ये बताना चाहते हैं कि असली सवालों के साथ नकली इंटर्व्यू दरसल लेते कैसे हैं और इस नकली इंटर्व्यू के जरीए हम आपको ये बताना चाहते हैं कि समाज के सामने असली सच लाते कैसे हैं सुभाशनी जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका भारत एक नाइन में धन्यमाद कामेंदर जी सुभाशनी जी हमने कई दफ़ा कोशिशे की आपसे बात करने के हाला के आपने हमें समय नहीं दिया आज आप हमारे सामने हैं सुभाशनी जी एक चीज़ बताएगे आप हो या कोई भी महिला हो वो इस तरह चौराहे पर किसी भी पुरुष को पीट देती है इस तरीके से चौराहे पर बिना डरी बिना पुलिस के डरी इस तरीके से थपड पर थपड जिसकी काउंटिंग 22 तक पहुचती है इस तरीके से पिटाई की जाती है आपको नहीं लगता कि अगर आपकी जगा हम जेंडर बदलते अगर साधतली होता और आपकी जगा साधतली को रख देते और साधतली की जगा आपको रख देते तो वो व्यक्त अभी तक जेल की सलाखों के पीछे होता आप नहीं है क्यों अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई मुझे घूर रहा है मुझे देख रहा है या मेरे पीछे चल रहा है तो मेरा या दिकार है मैं उसको थपड मारोंगी और अगर आपने ज़्यादा सवाल किये और आप नहीं समझी जी ठीक है आप मुझको थपड लगा सकती हैं लेकिन ये कोई विधान तो होगा ये कहीं पर एक किताब तो होगी जिस किताब में ये सारी चीज़ें आपको लिखी हो ये अधिकार दिये हो क्योंकि हम तक्षा एक से लेकर बारवी और बारवी के बाद जो हमने कॉलेज किया स सुबाशनी जी हमें कहीं नहीं पढ़ाई गई इस तरीके की चीजें कि ऐसा भी कोई बुक है ऐसी भी कोई रूल बुक है जहां पर देखने से थपड पड़ जाता है हम गाड़ी से जा रहे हैं कोई मैला सामने आ गई तो वह हमको थपड मार सकती है ये उसको अधिकार दि सब डिए म्यश्या में गूर रहूंगर कोई मुझे में मेट्रों में घूर रहा है तो मैं उसको थपड मारूंगी या अगर वह में मुझे घूर रहा है तो भी ऑधी सिर्फ बाइस थपड लगाए थे, आगे काविंदर जी इससे जादा थपड लग सकते हैं। आप वहां मौझूद थे, आपने देखा था कि कितने इंच का गाप था, कितने इंच का नहीं था, मुझे पता है। सुवाश्री जी आगे बढ़ते हैं, एक चीज बताइएगा, आपने उस व्यक्ति को बाइस थपड मारे पुलिस वाले वहां मौझूद थे, पहले आपने कहा कि वह व्यक्ति आपको टक्कर मारना चाहता था, और इससे पहले भी कई ऐसे आपके उपर हमले होश चेको हैं, औ और वो 300 मिटर तक आपको घसीट के ले गया, उसने मारा पीटा, यह कौन सी दुनिया है आपकी, जहां यह सब कुछ होता है? काविंदर जी, यह मेरी दुनिया है, मैंने अपनी दुनिया खुद बनाई है, और अगर मैं कहा रही हूँ कि मुझे घसीटा गया है, तो घसीटा गया है, अगर मैं कहा रही हूँ कि मेरे उपर पहले ऐसे तमाम चीज़े की गई है, तो की गई है, आप मेरा यकीन कर रहे ह ना तमाम सोशल मीडिया मेरा यकीन कर रहा है, ना कोई चानल मेरा यकीन कर रहा है, क्यों? क्या मैं पागल हूँ, या मैं साइको हूँ, या मैं डिप्रेशन में चली गई हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, तमाम चीजें जो फेक हैं, वो दिखाई जा रही है सुबाशनी जी आप गलस समझे रहे हैं, मैं आपके ओकर किसी भी तडिके का कोई आरोप नहीं लगा रहा है, बिलकुल नहीं कह रहा है, मैं बिलकुल आपको एक तम हश्ट पोश्ट एक तम अच्छी महिला मान रहा हूं, मैं एक चीज जानना चाहता हूं, कि आपकी यह जो फिल्म का क्या ड् region such a ट्रीफिकर दिखा हु आपको सामने सब्सक्राइए कर रहा हुं कि sresale कंपinya लगए कि जू नुक Coin brat जबने लगेगिर 276 अज फिर जो आपको नोगे जिसमें आप एंक से अदिश्वाड से कि यहां पर मुझे किस तरह के जवाब देनी हैं लेकिन हां मैं साउथ इंडियन मुवी की बात करूं या हॉलिवूड मुवी की बात करूं तो यह मैं देखती हूं लेकिन अगर आप यह कहें किसी वज़े से मेरा दीमाग खराब हो रखाया मुझे अपने आप मेरी दुनिया अलग ही बसकई है तो यह मुझे बिल्कुल गरत लग रहा है सक कुछ नहीं है मैं उस वक्त मौजूद थी मुझे जो सही लगा मैंने वो किया मुझे लगा कि मेरे अंदर ताकत है कि मैं इस आदमी को 22 थपड मार सकती हूं उसने मुझे टच किया यह माने की कोशिश किये त जोचीज है सामने उसको बता रहा हूं आपको कि आपकी जो मारने की ईपर दैखे हैं तो उसमें असामको लगा कि आप स्पुरिंग की तरह उचल उचल के मार रहें तो उसको लिकरना तो यह मैं पूशा चारा हूँ बस इससे कोई ट्रेंड फाइटर आपने कोई ट्रेनिंग ली है या इससे पहले आप में ऐसे तमाम चीजे की हैं उस पर थोड़ा सा फैमिनिजम को ट्रेनिंग लेने के जुरूत नहीं है अगर उसे लग रहा है कि उसके साथ गलत हो रहा है त कर देंगी कि तो फैमिनिस्ट है मैं तो मुझे लगा कि यह मुझसे बत्मीजी कर रहा था कोई भी आरोप लगा सकती है अब तो बिल्कुल अगर आपने ऐसे सवाल दुबारा किये और इस तरह से उचल उचल का इस्तमाल किया तो फिर मैं आपको भी दो तिन थपड़तों है जो ही ठीक है सामाने सी बात है कि अब आप सुवाषनीजी माफी के साथ आगे बढ़ता हूं सामाने सी बात है आप मेरी बात बीट सुनेंगे या सिर्फ अपनी करते रहेंगे तो थपड़ मार चुकी है अब थोड़ा से सुन लीजिए देखिए आप ने एक विक्ति को पीट दिया कूट दिया जो भी था आपने पहले सीधे कहा कि नहीं वो उनके लोग है गैंग है मेरे पीछे है खेर वो सब बात्या मिट चुकी है अब आप फस्स चु को आपको प्रूफ ने रहे हूं ऐसे और दोते वहताए विक्तम कार्ट रूब को और यहां मेरे पास और वह हैं कि अभी में शेमिया सारव करेंड व्रोते हैं वहक्ता है कर बोठेन कार्ट्कंड परनेरे पास और वह ऐसा हत्यार है ञे मेरे को जेल जाने से बचारेगा अच्छा आप विक्टिम कार्ड की बात करें किया विक्टिम कार्ड प्ले करेंगे और आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं जादे दमाग मत दड़ाए अगला सवाल किजिए अच्छा ठीक सुभाशनी जी आप तो मुद्दा ही समाप्त हो गया अगर विक्टिम कार्ड के जरिये अगर आप इसी तरीके से पीट्ती रहेंगी कूट्ती रहेंगी आप इसी तरीके से लोगों को मारती तो भीक्टम करेंगा लिपल करें एकम yol कि पहली बात तो ये विक्टम कार्ड कभी एकस्पायर नी होता और आप जादा मेरा दिमाग मत खराब करें देखे मैं वैसे बहुत परिशान हूं मैं घर से बाहर ने निकल पारी हूं आप लोगों ने मेरा दिमाग खराब करका है मेरा जीना मुश्किल करका है मैं अपने घर किव तो आपने परिबार से बात निकर टूहां आप लोगों चेहां करें नहीं तो कहेंगे हैं वह प्रीति मेरे वहां और जैसे मर्जी विक्टिंग काड खेलू। सामानी सी बात पर आता हूँ, काला रंग, काला रंग आपको नफरत है, आपके वीडियो हमने देखिए इसमें काले रंग को लेकर आपने कहा कि आपको लिक्कत है, घर के बाहर जो काला पेंट होता है, उसे ड्रोन आजाते हैं, जो हमला करते हैं, सब कुछ ठीक है, सुभाष आपको नहीं लगता है, कावेंदर जी, होती अच्छी बात कोई मुद्दा होता, लेकिन अभी तो मुद्दा यही है, कि मैंने थपड लगाए, और जो मुझे लगा कि उस ताइम करना चाहिए, मैंने किया, और काली शुएट आपने भी पहन रखी है, तो मुझे आपसे भ अफरत हो सकती है, और मैं आप पे भी बहुत बड़ा इलजाम लगा सकती हूँ, और हाँ, वो ब्लैक पेंट जो गेट पे करवाते हैं, उससे डोना जाते ही, यह सच है, ऐसा मेरी किताब में लिखा है, मैंने अपनी जिन्दगी किताब खुद लिखी है, अपनी जिन्दग आपको क्या पता है, आप वाँ पे थें? आप वाँ पे थें, आपको नहीं पता है, मेरी जिन्दी के नरक कर दी है, उससे इनसान ने, मैं आप नाम नहीं लेंगे बार बार कह रहा हूं आपसे, मैं नहीं था नहीं था power. वहाँ पर था. वह CCTV ऐब देख लेंगे, तो हो जायेगा। CCTV एंगल पे तो बदला जा सकता है. अच्छा ठीक है. So आपको लगता है कै आपने जो 22 थपड मारे, बिन बज़ा से मारे, उसके लिए आपको कोई भी आप माफी मागने के लिए तयार नहीं है बिल्कुल नहीं, मेरी कोई गलती नहीं है उस आदमी ने मेरे को मानने की कोशिश की जान से मानने की और मेरे ओपर क्याक्टर आने की कोशिश की कुछ तो हुँा। कॉन से सबूत? सबूत दिखाई ना वो कह रहा है कि ये लिग ऐसीडिए टीवी फुटेज है जिसमें आप दिख रही है बॉइस थफड़ मार रही है आप सबूत दिखाई है कि नहीं अजसी है कि और सवाल करेंगे आप ने मेरी हिम्मत हूं नहीं है या बहुत बहुत शुक्रीया और फूछ जी elderly कावंदर जी और कुछ सवाल हो वैसे आप बहुत पर你好 कर चुके मुझे हर Westip próxim करते हैं। अपकी टीम मुझे परेशान किया हुआ है बार-बार बार इन्टे कि लेनी की कोशिश करते हैं आप किता परेशान करेंगे आपको यह नहीं दिख लड़की परेशान हो रही है उसकी तबद खराब हो रही है वो डिप्रेशन में जा रही है आपको नहीं लगता ऐसा सुवाशनी जी मुझको बिल्कुल भी चीज का इल्म नहीं था अगर मुझ कि किसी भी दिशा में जाता हुआ नहीं दिख रहा बाकी सुवाशनी जी मैं आपको फूल अस्यूरिटी देता हूँ कि अगली बार जब भी मेरी टीम आपके घर जाएगी तो आप मुझको दबाईयां लिख कर देजिए कि हम सारी दबाईयां आपके घर तक पहुचा दें शब्द जोना सिर्फ आज की तारीख में कई लोगों के लिए सिरका दर्द बन चुका है बलकि अधिकतर लोगों को तो इसका असली मतलब भी नहीं पता और मजेदार बात ये है कि इसमें उनका कोई दोश भी नहीं आखिर इस फेमिनिजम सब्द का राज पहले मुर्गी आया या फिर अंडे की ही तरहा है इसमें लोग ये समझ ही नहीं पाते कि विरोध किस बात का करना है और किसका नहीं और फिर शब्द का लोगों ने इतना बेड़ा गर कर दिया है कि अब इसके असली मतलब क्या है ये खुद ही किसी रॉकेट साइंस की तरह का कठिन सवाल बन रहा है चलिए तो हम सारे जंजट को खत्म कर देते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर पेवनिजम वास्तव में है क्या आप तो जानते ही है कि ये स्री और पुरुष के बीच के प्राकृतिक अंतर को दरकिनार करते हुए समान अधिकारों की बात करता है इसका सिर्फ एक ही उद्देश है कि चाहें जो भी हो जाए पुरुष और महिला बराबर है। फेमिनाजी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, तो क्या बातें आपको दिखावटी फेमिनिस्ट बताती हैं, आईए जानते हैं। फेमिनिस्ट बताते हैं, तो खुद बखुद आप एक दिखावटी फेमिनिस्ट बन जाते हैं। बड़े ही अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ेगा कि आप दिखावटी फेमिनिस्ट हैं। लेकिन उससे पहले आपको ये जानना होगा कि सेक्सिजम आखिर है क्या। जब आपका बॉइफ्रेंड या आपके दोस्ट आपको कहते हैं कि लड़कियों को गाड़ी नहीं चलानी चाहिएं। तो क्या आप उनका वीरोध करते हैं या फिर क्या आप ऐसी बातों को हसी मोड़ा देती हैं या चुप चाप उनकी बात से सहमत हो जाती हैं। क्या आपको यहां कोई प्रॉब्लम दिखती है, हम समझ सकते हैं कि यह ऐसी बात सिर्फ एक मजाग है, जिसे मजाग के रूप में ही लिया जाना चाहिए, लेकिर हम आपको साफ साफ बता देते हैं कि सेक्सिजम कभी भी मजातिया नहीं होता है। पर अपने पिटाड डोलल्ड ट्रंग का समर्थन किया था, तब बहुत गुसा आया होगा ना, इसलिए इवांका ट्रंप मत बनिये, सिर्फ फेमिनिजम के नाम पर किसी भी बात पर उंगली न उठाए, मान लीजी कि आपकी गर्ल गैंग ना सिर्फ इसलिए आपका मजाग ब बना लिया, आपको पता है कि ये सिर्फ एक फैशन के लिए सला थी, हो सकता है कि ये सला कुछ कठोर लहजे में दी देए हो, लेकिन इसका मकसद आपको नीचा दिखाना कटाई नहीं था, चलिए हम आपको एक और उधारन देते हैं कि आपने कभी किसी को, किसी महिला का मज अगर आपको लगता है कि महिलाओं के शरीर को लेकर बन्दे कमेंट करना गलत है, तो उसी तरहा फुरुषों के शरीर पर भी कमेंट करना गलत है। पसंद के बिना पर उनके बारे में अपनी राय बनाते में लगए। ये पूरी तरह से उनका फैसला है कि आपने लिए वो ग्रहनी बनना पसंद करती हैं फिर या फिर एक कामकाजी महिला हो। सिर्फ इसलिए कि उसकी पसंद आपके पसंद से मेल नहीं खाते हैं वो गलत सावित नहीं हो जाते हैं। आपको पता होगा कि हर किसी को अपना करियर बनाने लायक पढ़ाई नसीब हो जरूरी नहीं। कुछ लोग जितना चाहें उतनी पढ़ाई कर सकते हैं लेकिन नौकरी करना नहीं चाहते हैं ये भी उनकी ही पसंद है। तब दिक्तत हैं। पुरुषों के भी रेप होते हैं ये बात मानने से इंकार करते हैं। ये भी दिखावटी फेमिनिजम है। कंजोर हैं। आखिरकार हमारे यहां मैलाओं की तरह पुरुषों पर भी एक डिफाइन तरीके से रहने और विवार करने का दबाव होता है। इसलिए अगर कोई पुरुष समवेदन शील नहीं है तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो कंजोर है। वो भी हर इंसान की तरह आम और उसे भी अपने धंग से विवार करने का पूरा अधिकार है। तो इसलिए अब आगे से आपर पागल मत बने हैं और फर्जी फेमिनिजम के जंडे मत बुलंद की तो इस शब्द को समझें, इसके बारे में थोड़ा पढ़ें और सबसे महत्तों पोड़वार इसे किसी ह एक इंटर्वियू के जरिये, मैं वो सच सामने लाना चाहता था जो आज के वक्त है, सबसे बड़ी मान, किस तरीके से समाज में जो बदलाव आने लगे हैं, या आज चुके हैं, या फिर बहुत जल आने वाले हैं, उन सभी चीजों को रोकना भी हमारा काम है, उन सभी ची आज रखिये कि एक और वेव हैं, जिस से हमको लड़ना है, वो है सूड़ फेमिनिसम, इस से हमको लड़ना बहुत जरूरी है, ये कारिकरम एक डमी प्रोग्राम था, जिसके जरीए हम आपको ये समझाना चाहते थे, कि किस तरीके से, यहाँ पर समाज में, किस तरीके से ज जिनको हमें प्रोपने की जरूरत है, कल एक वार फिर आपसे मुलाकात होगी, धन्यवाद.